प्रिय दोस्तों, नमस्कार। आज के इस वीडियो में हम पढ़ेंगे I Ko अ kab padhte hai, I Ko अ kab padhte hai। देखिए, यदि किसी शब्द में I R से पहले और बाद में, यदि किसी शब्द में I R से पहले और बाद में व्यंजन हो तो वहाँ पर I Ko अ पढ़ा जाएगा। एक बार फिर से, यदि किसी शब्द में I R से पहले और बाद में व्यंजन हो वहाँ पर आई का उच्चारण अ होता है। उदाहरण के लिए देखिए, I R से पहले भी व्यंजन है और I R के बाद भी व्यंजन है, तो यहाँ पर आई का उच्चारण अ होगा। जैसे ब, बर्ड, यहाँ, यहाँ ब में अ का उच्चारण हो रहा है, अर्थात यहाँ आई का उच्चारण अ हम कर रहे हैं। ठीक उसी प्रकार यहाँ भी देखिए, I R से पहले भी व्यंजन है और बाद में भी व्यंजन है, तो आई का उच्चारण अ होगा, तब इसे पढ़ते हैं फर्स्ट। फर्स्ट। फ में अ का उच्चारण स्पष्ट रूप से हो रहा है। अ का उच्चारण इसलिए कर रहे हैं क्योंकि दो व्यंजनों के बीच में I R है, पहले भी व्यंजन है उसके बाद भी व्यंजन है, बीच में I R है, तो आई का उच्चारण अ होता है, इसलिए इस शब्द का संपूर्ण उच्चारण फर्स्ट होता है। इस वीडियो में इतना ही। Thank you, have a nice day. इससे पहले हम एक बार इसकी परिभाषा को भी देख लेते हैं। देखिए, यदि किसी शब्द में I R से पहले एवं बाद में व्यंजन हो तो I Ko अ पढ़ा जाता है। उदाहरण के लिए बर्ड और फर्स्ट। इस वीडियो में इतना ही। Thank you, have nice day.